योड से ही कारिकरता तयारियों में जुटे हुए हैं तो राय बरेली पहुँचे राहूल गांधी स्वक्थ की बड़ी जानकारी बड़ी ख़बर दोपहर में 12 बज़े नमांकन भरेंगे राहूल गांधी और राय बरेली पहुच चुके हैं इससे पहले जब दिल्ली से रवाना हुए थे राहूल गांधी तब भी न्यूजेटी ने आपको तस्वीर दिखाई अब राय बरेली पहुँच चुके हैं और सवा बारा बज़े राहूल गांधी की ओर से नमांकन भरा जाएगा तो आपको बता दे आज नमांकन भरने का आखिरी दिन है अमेची और राय बरेली दोगों सीटों पर और राय बरेली को लेकर अब कॉंगस पाची चुकी क्लियर कर चुकी हैं चुनावी योद्दा के रूप में राहूल गांधी ही होंगे चुनावी मैदान में और उनके साम ने राय बरेली में भारती जिंता पाची के दिनेश प्रताप सिंख होंगे इससे पहले पिछली बार 2019 में लोग सभा चुनाव के दरान सोनिया गांधी ने यहां पर चुनाव लड़ा था उनकी मा ने चुनाव लड़ा था और अब मा की विश्वे सर्वा समझते हैं तो अभी आपनी केशर प्रसाद मौर्या को सुना तो राउल गांधी बारा बज़े के बाद नामांकर भरने वाले आज और इस वक्त पहुंच चुके राइबरेली एर्पोर्ट पर जिसकी तस्वीर लगातार आपको हम दिखा रहे हैं तो आज पुरे शक्ती प्रदर्शन के स्ताथ नामांकर भरा जाएगा सवा बारा बज़े के बाद नामांकर भरने की प्रख्रिया शुरू हो जाएगी नॉमिनेशन फाइल करेंगे राहूल गांधी आज राइबरेली सीप से तो लगातार सस्पेंज जो बना हुआ था संशे जो बना हुआ था वो अब खत्म हो गया है कॉंग्रिस पार्टी की ओर से चुनावी युद्धा राइबरेली से चुन लिया गया है राहूल गांधी को और राहूल गांधी अब चुनावी मैदान में उतरने जा रहे है सवा बारा बज़े नामांकन उनकी ओर से भरा जाएगा प्रियंका गांधी भी यहाँ पर मौजूद रहेंगी और कॉंग्रेस के राष्ट्री अध्यक्ष मलिका जुन खड़गे भी मौजूद रहेंगे तो तमाम कॉंग्रेस की बड़े नेता आज आपको एक जगा पर न तो अपनी मा की विरासत को संभालते हुए नजर आएंगे प्रियंका गांधी को भी आप तस्विरों में देख रहे हैं वो भी पहुंच चुकी है और इसके साथ ही आपको बता दें सोनिया गांधी भी मौजूद रहेंगी पिछली बार 2019 के लोकसभा चुनाव में इस सीट पर सोनिया गांधी ने चुनाव लड़ा था और डेड़ लाग से जादा वोटों से बीजेपी के उमीदवार को सोनिया गांधी ने हरा दिया था लेकिन इस बार इस सीट पर राहुल गांधी क्योंकि चुनावी मैदान में होंगे तो क्या वो भी एक अमाल कर पाएंगे य राहुल गांधी लेकिन फिलहाल नमांकन भरने के लिए पहुँच गए है तो राय बरेली की जंग राय बरेली की सीट पर जो लड़ाई है वो और ज्यादा दिल्चस्प अब हो गई है राहुल गांधी के चुनावी मैदान में उतरने के बाद और भी कि अगर बात करें त क्लियर कर चुकी है कि वो चुनाव नहीं लड़ेंगी चुनाव प्रचार पर फोकस करेंगी और अभी इस वक्त तस्वीरों में भी आप उन्हें देख रहे हैं सुनिया गादी भी पहुचेंगी और कॉंग्रस के राष्ट्र अधिक्ष मलिक आजुन खरगे भी आज नमां तो देख सकते हैं तस्वीरें आप लगातार आरपोर्ट की तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं राउल गांधी पहुच चुके हैं प्यंका गांधी भी पहुच गई हैं और सबा बारा बज़े नावांकन भरा जाएगा आपको बता दे हैं हाँ पर सोनिया गांधी भी पहुच गई हैं तो शक्ती प्रदर्शन आज आपको दिखने वाला है राईबरेली में तमाम कॉंग्रिस की कारेकरताओं ने तयारी कर ली हैं सुभा से ही लगातार कॉंग्रिस पार्टी की कारेले पर ऑफिस पर हलचल देखी जारी हैं लेकिन फिलहाल ये एरपोर्ट की तस्वीरे राईबरेली एरपोर्ट पर पहुच गए हैं राहूल गांधी और आज नमांकर भरेंगे तो राहूल के चुनावी मैदान में उतरने के बाद राईबरेली की जंग और भी ज्यादा दिर्चस्प हो गई हैं सोनिया गांधी पिछली बार यहाँ पर चुनावी म अंतर से बीजेपी के उमीदवार को सोनिया गांधी ने हराया था डेड़ लाग से जादा वोटों से दिनेश प्रताप सिंग को हराया था लेकिन इस बार क्या राहूल ये कमाल कर पाएंगे तो न्यूज 18 उत्रप्रदेश उत्रा खंड पर लगातार आपको एक्स्क्लूजिव तस्वीर हम दिखा रहे हैं मैं कहड़ी हूँ और ये तस्वीरे देखिए राहूल गांधी पहुच गए हैं प्रेन से उतर गए हैं सोनिया गांधी उनकी माँ उनके साथ मौजूद है और ये सीट रायबरेली की सीट बेहद महतोपूर ये सीट जिसे कॉंग्रस पार्टी मान कर चल रही है और यहाँ पर चुनावी मैदान में राहूल गांधी को उतारा गया है तो बारा बज़े के बाद नॉमिनेशन फाइल किया जाएगा सबाब बारा बज़े का वक्त है और उसे पहले की ये तस्वीर आप देख रहे हैं तमाम कॉंग्रस के पार्टी के बड़े निता आज आपको यहाँ पर नजर आने वाले हैं और ये तस्वीरे आप देख रहे हैं जहाँ पर अपनी बहन प्रियंका के साथ आप राहूल गांधी को देख सकते हैं और उनकी मा सोनिया गांधी भी साथ में मौझूद तो काफी confident यहाँ पर नजर आ रहे हैं राहूल गांधी उनकी body language देखकर आप अंदाजा लगा सकते हैं तो आज पूरे शक्ती प्रदर्शन के साथ कॉंग्रस पार्टी के सभी बड़े नेता आज आपको राइबरेली में दिखने वाले हैं आशोग गैलोत की हम बाद कर लें कॉंग्रस के जुराष्ट्य अदेक्ष्य मलिकारजुन खडगे वो भी आपको एक मंच पर नजर आएंगे और फिलहाल ये सीधी तस्वीरे राइबरेली एरपोर्ट से आपको हम लाइब दिखा रहे हैं नुजेटीन आपको एक्स्क्लूजिव तस्वीर दिखा रहा है जहाँ पर मा सोनिया के साथ राहूल गांधी पहुँच गए हैं मोहन राइबरेली एरपोर्ट पर पहुँच गए है तमाम कॉंग्रेस पार्टी के बड़े नेता कितनी देर में यहां से रवाना होंगे और क्या कुछ तैयारी है आज नमानकन से पहले क्या बड़ा शक्ति प्रदर्शन भी पार्टी की नेताओं कर रहेगा जी बिल्कुल कॉंग्रेस जो है बड़ा सक्ति प्रदर्शन करने की त्यारी कर रही है राउन गांधी के साथ प्यंका गांधी भी है और कॉंग्रेस अब्ड़ेस मलिकार जुन खड़गे के आने की उमीद है यहां से अभी इनका फुर्सक जन से इनका काफिला निकलेगा भूए मोग इस्ठाउस आएगा और यहां से फिर यह लोग आएंगे केंदे कारले जहां पर हवन पूजन के बाद जो है यह लोग जुलू उसके सकल में नामंतन आगे बढ़ेंगे और नामंतन पतब दैक्सिंटे रहेंगे तो बिल्कुल तस्वीरे हम देख रहे हैं राए बरेली से जहां पर सोनिया गांधी प्रियंका गांधी और साथी राहुल गांधी भी पहुत चुके हैं मोहन कृष्णा मारे सायोगी लगतार हमर साथ में जुड़े हुए हैं मोहन आगे का क्या कारिक्रम रहने वाला है क्या कॉंग्रस पार्टी के कुछ और बी बड़े निता आ सकते हैं क्योंकि मल्लिका और जुन खडगे के भी लगतार पहुशने की जानका पहुचेंगे और नामांकन में साथ रहेंगे अभी उनके आने की पूरी संभावना है लेकिन जिस तरीके से राहूल गांदी का नाम कॉंग्रेस ने रायवली के लिए अनौस्किया उसके बाद कारकरताओं में जबत्रस्त उस्सा है और जो तद्वीरों में दिखाई दे लगाताब नारे बाजे चले अभी यही काफिला जो है इनके जो सुनिया गांदी का आवास से भूए मौ वहां पहुचेगा वहां पेक बार कारकरताओं के साथ बैठक होगी और उसके बाद जो है यह राहूल गांदी अपनी मा सोनिया गांदी और पहन प्रियंका गांदी के साथ किंदी कारे ले जाएंगे जहां पर हवन परमपरा तूप से जो हवन पूजन का कारिकम होता है वो किया जाएगा उसके बाद ही वहां से जुलूस के सकल में यह लोग आएंगे और कलेक्टेट में नामांकन दाखिल करेंगे लेकिन यह बताए कि राय बरेली के जनत वो कितना जादा उत्साहित नजर आ रहे हैं क्योंकि इससे पहले सुनिया गांधी यहां से चुनाव लड़ती रही हैं मांग यही की जा रही थी कि गांधी परिवार का ही कोई सदस से चुनाव लड़े फिर उसके बाद में प्रियंका गांधी का भी नाम का जिक्र हुआ लेकिन जो अंतिम मोहर है वो राहुल गांधी के नाम पर लगी। तो कारेकरताओं में भी खासा उत्सा देखा जा रहा है लेकिन इस बार मुकाबला कितना ज़्यादा दिल्चस्प रहने वाला है या फिर यह कहा जा क्योंकि बीजेपी ग्यारी कि असी में से असी सीटे जीते गी और बीजेपी की तरफ से भी तैयारिया काफी जारा जोरो होने वाला है तो मैं विकुल दिश्चण दिल्चस होगी क्योंकि क्वार्वेस के सामने भी अपने गढ़ को बचाने की बड़ी चुनोती है और लगातार पिछले दोतीं चुनाओं में देखा गया है कि का जो ग्राफ है इस कि तेने का जुग्राफ है वो लगातार कम वह तो कहीं न कहीं कॉंग्रेस के सामने भी यह चुनौती है कि वह अपने इस किले को बचाए क्योंकि 2014 और 2019 में रायवली ही ऐसी सीट थी जहां पर कॉंग्रेस जीती थी पूरे प्रदेश में तो कॉंग्रेस के सामने बहुत बड़ी चुनौती है कि वह अपने किले को कैसे बचाती है उसकी क्या रणीत होती है और बीजेपी तो इस बास से उस साहित है कि जिस तरीके से केंदिया मंत्री ने वो रजाजी मंत्री दिने सिंग ने जो तैयारी के दी है पिछले कई सालों स लगातार पब्लिक के बीच में है उसको लेकर बीजेपी भी ये लोकल वर्सिस बाहरी के दंपर चुना लड़ रही है तस्वीरे हम ओहन कृष्ण लगातार देख रहे हैं राहुल गांधी प्रियंका गाधियो और साती सूनिया गांधी तीनों ही कॉंग्रस पार्टी के ब वो होगा जब राहुल गांधी अपना नॉमिनेशन फाइल करेंगे ऐसे में कृष्ण मोहन बताईए कि आज राहुल गांधी का क्या कुछ कारकरम रहने वाला है राय बरेली में क्योंकि आप देखिए वक्त बहुत कम बचा है पांचवे फेस में मतदान होना है बीजेपी कुछ और मुद्दे हैं जो जन्ता के सामने रख सकती कॉंग्रिस बिल्कुल बीजेपी ये मुद्द जरूर रख सबके सामने रखता है कि सोनिया गांधी जब 2019 के चुनाओं में जी ती उसके बाद बड़ा मुद्दा है कि कितने के बाद नहरु गांधी परिवार का कोई स प्लस पॉइंट है तो बीजेपी के लिए काफी जादा यहां पर प्लस पॉइंट लेकिन कॉंग्रस पार्टी की ये पुष्टैनी सीट है और बीजेपी के कई बड़े जो लीडर्स हैं वो यहां से चुनावी मैदान में उतरे हैं और साती जीत भी हासिल किये ऐसे में राई बरेली की जनता ने कॉंग्रस पार्टी को काफी जाधा प्यार दिया समर्थन दिया और बड़ी जीत के साथ में जो कॉंग्रस पार्टी की नेता हैं वो यहां से चुनाव जीतते रहे हैं ऐसे में इसे पहले सोनिया गांधी चुनावी मैदान में थी और अब राहुल गांधी चुनावी मैदान में है तो क्या वोटों में किसी तरह का कोई अंतर देखने को मिल सकता है या पिर कहा जाए कि जतना प्यार सोनिया गांधी को यहां की जनता देती रही है उतना ही राखुल गांधी को मिलेगा जनता के किस तरह के रियक्शन सामने आ रहे हैं जी आपको बताना चाहेंगे जनता भी को ये लगता है कि राखुल गांधी को जीता चे लेकिन सबसे बड़ी चुड़ाती है कि कॉंग्रेस अपना ये घर बचाएगी कैसे लगातार राजमंत्री दिनेज सिंक गांध पर महनद कर रहा हैं कारकरताओं के साथ बैठक कर रहे हैं पबलिक में अपनी बात रख रहा हैं पबलिक के बीच में हैं और उनके साथ-सास उनके घर वाले बीजुटे हुए अपाटी बी जुटी हुए है जबकि कॉंग्रेस ने बिलकुल एंड समय इसको गढ़ कहती है, तो इतनी देर क्यों? इस सवाल का भी जवब को देना है, कि आप अपने घर में आपने क्या लोगों के ऊपर भरोसा नहीं किया, या जो भी चीजे रही हूं, तो ये भी एक बड़ा सवाल है जनता के बीच में, कि आपने पिल्कुल आखरी मोगे पर ना झाल के नाख चुंड के नाख